हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज हम बात करेंगे लैट्रिन में ब्लड या ब्लीडिंग पीआर जिसको बोलते हैं उसके बारे में। मैं doctor Manish Kak, consultant gastroenterologist, liver specialist, Manipal hospital Ghaziabad. आजकल पेशेंट हमारे पास आ रहे हैं जिनको ये दिक्कत है कि जी लैट्रिन में ब्लड आ रहा है। तो लैट्रिन में ब्लड का क्या कारण है, इसमें हम कैसे रोकथाम कर सकते हैं और क्या ट्रीटमेंट अवेलेबल है, वो हम आज बात करते हैं। अभी कुछ दिन पहले मेरे पास एक व्यक्ति आए जिनकी उम्र 55 या 60 के बीच में होगी और वो उनका ये प्रॉब्लम था कि उनको तीन साल से तीन साल से लैट्रिन में ब्लड आ रहा है। उसके कारण उनका हीमोग्लोबिन गिर गया, उनका वज़न कम हो गया और बॉडी बिल्कुल कमज़ोर हो गई। तो हमने पूछा इलाज वगैरह क्या किया था आपने, तो उन्होंने बताया कई जगह से एंटीबायोटिक भी चल गई, सब हो गया, लेकिन कुछ ट्रीटमेंट नहीं आया, फ़ायदा नहीं आया ट्रीटमेंट से। तो फाइनली एक सिंपल सा टेस्ट होता है जिसको Colonoscopy बोलते हैं। Colonoscopy में मतलब लैट्रिन के रास्ते से एक कैमरा हम अंदर डालते हैं और इंटेस्टाइन्स को चेक करते हैं कि ये ब्लड कहाँ से आ रहा है। तो उसमें ये निकल के आया कि उनके आंतों में छाले ज़ख्म हैं, एक नहीं कई सारे ज़ख्म हैं कि इतने ज़्यादा ज़ख्म हो गए कि वो आंत उनकी बिल्कुल एक फ्राइबल, एक कमज़ोर आंत बन गई थी, इतना ब्लीडिंग वहाँ से हो रहा था। तो हमने उनका वहाँ से बायोप्सी लिया, उसका ट्रीटमेंट शुरू कर लिया। तो उसमें कोलाइटिस करके एक बीमारी आई जो कि एक ट्रीटेबल बीमारी है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनका इलाज टाइम पे नहीं हुआ, उनकी जांच टाइम पे नहीं, और तीन साल में उनका वेट जो है 90 केजी से मुश्किल से 40-50 केजी आधे रह गए वो। तो फिर हमने उनको यही बताया भाई आपने पहले क्या इलाज किया, वो कहते हैं हम तो इलाज अपनी तरफ से कर रहे थे, लेकिन अब हमें तो समझ नहीं आ रहा था क्या करना चाहिए। इसलिए हमने सोचा कि इस वीडियो के ज़रिए हम आम पब्लिक को बताएं कि अगर आपका ब्लीडिंग लैट्रिन में ब्लड आ रहा है और लंबे समय से आ रहा है तो इसको निगलेक्ट नहीं कीजिए। इसमें अंदर कोलाइटिस करके, अल्सरेटिव कोलाइटिस या क्रोन्स डिजीज़ करके कुछ बीमारियां होती हैं जो लैट्रिन में लगातार ब्लड फेंक दी जाएंगी, और जो रेगुलर एंटीबायोटिक्स वगैरह होते हैं उससे इसमें कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि इसका ट्रीटमेंट बिल्कुल अलग है। ये इन्फेक्शन वाली बीमारी नहीं है। एक तो ब्लीडिंग लैट्रिन में होती है जो इन्फेक्शन से होती है, जिसमें नॉर्मल ओजेड वगैरह दवाई आदमी खाता है वो ठीक होता है, लेकिन वो वाला ब्लीडिंग आपका चार पाँच दिन में, हफ्ते में ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर आपका कई महीने ये प्रॉब्लम चलता है, महीना, दो महीना, साल, दो साल, तो ये ओजेड वगैरह से ठीक नहीं होगा। इसके लिए आपको प्रॉपर जांच करनी है, Colonoscopy test करना है, जिसके ज़रिए क्लियर होगा। ब्लीडिंग के कारण और भी होते हैं, सिंपल कारण होते हैं जैसे मस्से, हेमरॉइड्स या पाइल्स जिसको बोलते हैं, या फिशर, उसका ट्रीटमेंट अलग है, उसमें कभी-कभी सर्जरी करनी पड़ती है। इसी तरीके से अल्सरेटिव कोलाइटिस करके बीमारी होती है, उसमें ब्लड आता है, उसका ट्रीटमेंट अलग है, उसमें हम अलग दवाइयाँ देते हैं। लेकिन इसके साथ साथ कभी-कभी ब्लीडिंग का कारण होता है इंटेस्टाइन्स का कैंसर, जिसको कार्सिनोमा कोलोन, कोलोन बोलते हैं, बड़ी आंत का कैंसर, उसमें भी लैट्रिन में ब्लड आता है। और वो व्यक्ति भी इसी तरह से वज़न कम होना, खाना कम खाना, भूख ख़त्म होना, वेट कम होना, ये सारे सिम्टम के साथ आता है। और कई बार हमने देखा है कि अक्सर क्या होता है, जब ब्लीडिंग आती है लैट्रिन में तो कई बार मरीज़ को हमेशा वही पाइल्स, हेमोराइड, फिशर, इसकी दवाई दी जाती है और कभी-कभी इन्फेक्शन की ओजेड। लेकिन हम ये बताना चाहते हैं सारा ब्लीडिंग पाइल्स नहीं होता है और सारा ब्लीडिंग इन्फेक्शन वाला ओजेड वाला ब्लीडिंग नहीं होता है। कई बार ब्लीडिंग के कारण अलग भी होते हैं, कुछ लाइफ थ्रेटनिंग भी होते हैं जैसे कैंसर टाइप। इसलिए कभी भी अगर आपका लैट्रिन में ब्लड आ रहा है और ज़्यादा समय से आ रहा है और आपको रेगुलर दवाई से आराम नहीं आ रहा है, तो आपको एक अच्छे डॉक्टर, एक गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट से मिलके एक बार कोलोनोसी Colonoscopy करके एक टेस्ट होता है, उसको करा लीजिए। उससे क्लियर हो जाएगा कि ये ब्लीडिंग का क्या कारण है। हो सकता है सर्जरी करके ठीक हो जाए, हो सकता है कुछ मेडिसिन करके ठीक हो जाए, लेकिन ये ठीक हो सकता है। इतना मत वेट कीजिए कि वज़न 90 केजी से 40 केजी हो गया, शरीर ख़त्म हो गया, चलने की हिम्मत भी नहीं रही, फिर फाइनली इलाज में भी दिक्कत आती है। सो फ्रेंड्स, फाइनली मैं यही कहूँगा कि हेल्दी रहिए और हेल्दी खाना खाइए, एक्सरसाइज कीजिए और जंक फूड अवॉइड कीजिए और कभी भी ऐसा कोई सिम्टम हो तो तुरंत उसका ट्रीटमेंट कीजिए। Thank you very much. नमस्कार।